Hey everyone, welcome to home creativity with Suchi and मैं हूँ सुचित्रा। तो कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है Kerala की ट्रेडिशनल मिठाई wheatflourmilkcake. तो इसको बनाने के लिए मैंने एक छोटी कटोरी भर के चीनी लिया है और इसमें इसका डबल पानी ऐड करूँगी और इससे चाशनी तैयार करूँगी। तो मैं सबसे पहले चाशनी ही बना रही हूँ। तो यही नाप है, आप जिस कटोरी या कप से चीनी लेंगे आपको उसका डबल पानी डालना है। और इसका चाशनी बनाने में ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इसमें हमें कोई तार की चाशनी नहीं चाहिए। सिंपली चीनी को आप मेल्ट कर लीजिए और उसके बाद दो उबाल तक इसे पका लीजिए। तो बस चाशनी हो जाएगी रेडी। और इस स्टेज पे आप चाहे तो इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, इससे चाशनी में खुशबू बहुत अच्छी आती है और मिठाई का भी टेस्ट बढ़ता है। अब है डो बनाने की बारी। तो मैंने एक कटोरी आटा लिया है, छोटी कटोरी से आप माप ले, और उतना ही मैदा लिया है। इसके साथ मैं डाल रही हूँ चार पिंच मीठा सोडा। इसे अच्छी तरह से मिला ले और इसे हम गूँथेंगे घी और दही के साथ। तो एक छोटी कटोरी भर के दही और आधी कटोरी घी, इसे दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है पहले और इससे हम डो बनाएंगे। तो अच्छी तरह से मिला ले और आटे में आप इसे डाल के इसे गूँथ लेना है। ये मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। तो दो बड़े चम्मच भर के आप मिल्क पाउडर डाल दीजिए, इससे इस मिठाई का स्वाद बहुत अच्छा हो जाएगा। और ये कुछ कुछ गुलाब जामुन जैसा टेस्ट करता है और बहुत ही सॉफ्ट बनता है, बहुत यमी बनता है। तो ये मैं दही और घी का जो मिक्सचर है उसे डाल के आटे को मिला रही हूँ। तो चम्मच से पहले मिला रही हूँ, फिर मैं इसे हाथों की सहायता से गूँथ लूँगी। तो ये सॉफ्ट डो बन के रेडी हो जाएगा। तो सेमी सॉफ्ट बनाना है, न ये ज़्यादा हार्ड होना चाहिए और ना ज़्यादा सॉफ्ट। तो ये देखिए, ये डो बन के रेडी है। अब इसे हमें बेलना है, तो मोटा-मोटा ही बेलना है, इसे पतला ना बेलें। और ये जो किनारे से आप देख रहे हैं फट रहा है, तो कोई बात नहीं, इसे हमें काट के अलग ही करना है। तो साइड से इसे कट कर देंगे और एक अच्छा सा शेप ले लेगा ये। और इसके बाद हम इसे थोड़ी मोटी-मोटी पट्टियों के शेप में काट लेंगे। तो ये लगभग एक इंच की मोटाई पे मैं काट रही हूँ। और ये देखिए, ये इस तरह से कुछ बन के रेडी हो जाएगा।
और अब इसे एक जैसे शेप में हमें कट कर लेना है। और अब इसे हम, ये देखिए, कट करके तैयार कर लिया है और इसे हमें फ्राई करना है। तो आप इसे घी में भी फ्राई कर सकते हैं या फिर रिफाइंड में भी कर सकते हैं। तो तेल को बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, मीडियम हीट पे इसे पहले गरम करें और फिर थोड़े थोड़े से ये मिठाई को डाल के हमें फ्राई करना है। तो एक बार में ज़्यादा नहीं डालें, नहीं तो फिर तेल का टेम्परेचर लो हो जाएगा और फिर ये अच्छे से ब्राउन नहीं हो पाएँगी। तो मीडियम फ्लेम रखें और एक बार में पाँच, छः या फिर चार, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, मिठाइयाँ डालते जाएं और उन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। तो एक बार जब ये फूल जाता है तेल में जाके, ये देखिए ये धीरे धीरे फूल जाता है, फिर आँच को आप धीमी कर दें और इसे कलर आने तक पकाएं। इस तरह से मैंने सारी मिठाइयाँ बना के रेडी कर ली है और बस अब इसे चाशनी में डालना है। तो ध्यान रखें कि जब आप मिठाई चाशनी में डाल रहे हैं तो चाशनी थोड़ी सी गुनगुनी होनी चाहिए, बिल्कुल ठंडी चाशनी में आप नहीं डालें। आधे घंटे तक चाशनी में इसे डुबा रहने दें और फिर निकाल के सर्व करें। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो आप भी घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। तो मैं मिलती हूँ मेरे नए वीडियो में, तब तक stay safe, stay healthy, tata.